नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं आज का विशेष ज्योतिष ज़रा हटके। मैं हूं आपके साथ आपका Astro फ्रेंड। आज गंडमूल नक्षत्र के विषय में कुछ रोचक तथ्य हम आपको बताने जा रहे हैं। पंचांग शास्त्र क्या कहते हैं और मेरा अनुभव क्या कहता है। देखिए, पंचांगों शास्त्रों आदि की बात अगर हम करें तो ये एक आधार है, लेकिन ये अंतिम सत्य नहीं है आज के परिप्रेक्ष्य में। ध्यान दीजिएगा, शास्त्र आधार हैं, अंतिम सत्य नहीं है। आज शास्त्रों के अनुसार जीवन और जिंदगी कितनी चल रही है ये किसी से छुपा नहीं है। सुबह उठने से लेकर के रात्रि शयन तक पहनावा, विचार आदि सब कुछ शास्त्र से हटके ही चलता है। तो नक्षत्रों और ग्रहों का फल भी शास्त्र से हटकर भी मिलने लग गया है। इसके विषय में कभी हम और विस्तार से इस विषय पर प्रकाश डालेंगे। आज गंडमूल के बारे में बात करेंगे, जिसे कुछ जगहों पे सत्तइसा कहते हैं, कुछ जगहों पे मूल नक्षत्र कहते हैं, मुरहा कहते हैं, मूर में पैदा भयबा, और गंडमूल शहरों में गंडमूल कहते हैं। मूल पूजन होता है। ये 27 दिन में जब वो नक्षत्र रिपीट होता है तो उसी नक्षत्र में पूजन का विधान होता है। इसमें तमाम प्रकार के तामझाम फैलाए जाते हैं, जैसे सत्ताईस जगहों का पानी, सत्ताईस चौराहों की मिट्टी, सत्ताईस पौधों की पत्तियां सूप में डाल करके, मतलब ऐसे शांति की परंपराएं पता नहीं कब से चली आ रही हैं। इसके बाद भी लोग बहुत भयानक डर जाते हैं। ये भी मान्यता है कि मूल नक्षत्र में पैदा हुए बालक का या बालिका का, बच्चे का मुख पिता 27 दिन बाद देखिए। कौन ऐसा करता है? बहुत रेयर होता है, ऐसा असंभव सा लगता है। तो क्या है मूल की कहानी और क्या है मूल का सिद्धांत, आज इस पर हम प्रकाश डालेंगे। अश्विनी पहला नक्षत्र है, सबसे ज्यादा प्रभावी। आश्लेषा, मघा, मूल, ज्येष्ठा और रेवती, ये नक्षत्र हैं जो प्रभाव डालते हैं जातक के जीवन में। खास तौर पर छह नक्षत्र अश्विनी, आश्लेषा, मघा, ज्येष्ठा, मूल और रेवती। इनके चार चार चरण होते हैं। हर चरण के शास्त्रों के अनुसार फल अलग है, लेकिन आज हम इन फलों पर चर्चा नहीं करेंगे। है क्या ये कुछ विशेष नक्षत्र हैं, केतु, बुध, चंद्रमा आदि के।
ये कुछ मूल नक्षत्र हैं। अब हम इसके शाब्दिक अर्थ पर आए तो मूल माने होता है जड़, मूल माने होता है जड़। ये कुछ प्रभावी नक्षत्र होते हैं, इनका एक अलग तरह का प्रभाव है, एक अलग तरह का ऑरा है। वैसे तो हर नक्षत्र का प्रभाव अलग है, 27 नक्षत्र होते हैं, लेकिन ये कुछ खास बन जाते हैं, इसलिए इन्हें मूल कहा गया। वैसे तो मूल नामक एक नक्षत्र है जो केतु का है, एक नक्षत्र मूल खुद ही होता है, केतु का नक्षत्र मघा केतु का है, वो भी मूल में आता है। तो केतु मूल रूप से है, बुध है, रेवती से चंद्रमा है। ये नक्षत्र में जब बालक जन्म लेता है तो कुछ शारीरिक व्याधियों के साथ रहता है, कष्ट, शारीरिक कष्ट उसको प्राप्त होता है। इसका जो असर सबसे ज्यादा हमने देखा है जनरल वे में, वो दो ढाई वर्ष तक या बहुत ज्यादा मैक्सिमम 4 वर्ष तक होता है। उसके बाद इसके असर में उत्तरोत्तर कमी आ जाती है दोष रूप में। जब बच्चा सर्वाइवल के लिए स्ट्रांग होने लग जाता है, खाने पीने लग जाता है, तो धीरे धीरे वो मजबूती प्राप्त करता है, बाकी और कोई कष्ट नहीं मिलता है। माता के लिए घातक, पिता के लिए घातक, मामा के लिए घातक, ननिहाल के लिए, ऐसा शास्त्रों में, किताबों में, पांचांगों में मिल जाता है, लेकिन ऐसा कुछ हमने पाया नहीं है। कहीं अगर कोई पा जाए तो अपवाद स्वरूप हो, मेरा भी अपना कार्यकाल का अनुभव है, तो हमने ऐसा पाया नहीं है। तो सबसे पहला सिद्धांत कि मूल नामक नक्षत्रों से, गंडमूलों से आपको डरने की रत्ती भर भी आवश्यकता नहीं है। क्या इसकी शांति करानी चाहिए? आत्मतृप्ति के लिए आप कराना चाहे तो करा लीजिए, मेरे ख्याल से ना भी कराएंगे तो चलेगा। आत्मतृप्ति के लिए करा लीजिए भाई, आपको संतोष मिल जाएगा, 4 6 10 हजार खर्च कर देंगे, एक ब्राह्मण खाना खा लेगा, कपड़ा पा जाएगा, ठीक है, वहां तक दान दक्षिणा ठीक है, खाना पीना ठीक है। लेकिन इससे ग्रह नक्षत्र बदल गए, पता नहीं, मुझे तो नहीं लगता। नक्षत्र कहाँ बदलेगा? चंद्रमा अगर मूल में बैठा है आपकी जन्म कुंडली में, तब वह मूल से उठ करके वो विशाखा में थोड़ी चला जाएगा क्या? तो और आजकल शांति भी कौन सा ब्राह्मण कर्मकांडी इतने तत्परता के साथ, तल्लीनता के साथ, शुभता के साथ करता है।
हम तो विशेष रूप से चलो फिर भी करवा देते हैं और उसमें खोजते हैं, लेकिन फिर भी कहाँ, अब पाँचों दिन छः दिन तो जब तक हम करवाएंगे तब तक बच्चा हमारे सामने जो ब्राह्मण कर्मकांडी है उसके बाद क्या करता है, क्या खाता पीता है, उसका तेज बल कितना है कैसे जानेंगे आप? उसका तेज बल क्या पता कि कच्च पच्च खाता हो, क्या पता वैश्यागामू हो, क्या पता अपराधी हो। अब हमें जो दिखता है वो तो शब्द दिखता है, वस्त्र दिखता है, चोटी और गुपवीत दिखता है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं कि शांति कराना आपकी स्वेच्छा है कि मूल की शांति करवा दिया आपने, असर होगा इसकी गारंटी नहीं है। चंद्रमा उस नक्षत्र से उठ के कहीं अन्यत्र नहीं बैठ जाएगा। मूल है कि आपको इसका हौवा नहीं बनाना, इससे डरना नहीं है, ये सबसे मूल बात है। अगर आप गंड मूलों में पैदा हुए हैं, आपका बच्चा गंड मूलों में है, तो बस एक प्रयोग करते जाइएगा, चमत्कार की गारंटी है। गौ सेवा जरूर करवाइएगा। अब हमने गौ सेवा क्यों कहा? क्योंकि छह नक्षत्रों के जो स्वामी हैं वो गाय में मिल जाते हैं, चाहे केतु हो, चाहे बुध हो, चाहे चंद्र हो, सारे नक्षत्रों के स्वामी इसमें मिलेंगे। तो गाय की सेवा में जैसे उसको हरा चारा देना है, काले तिल देना है, रोटी खिलाना है, गौ सेवा करने से आपके समस्त गंडमूल की शांति हो जाएगी, इसकी तो गारंटी है। कर्मकांड करवाएंगे गारंटी नहीं है, लेकिन अगर गौ सेवा करवा दिया तो गारंटी है। दूसरी क्या चीज, समस्त स्त्रियों की आप सम्मान उनका करें, आदर करें। घर में बेटी है, बहन है, पत्नी है, माँ है, चार रिश्ते हैं, उनका महा आदर करें। मूल नक्षत्र कभी आपको परेशान नहीं करेगा। बच्चों पर दया करें, बुध राजकुमार ग्रह है, उससे आपके गंडमूल की शांति होती जाएगी। तो आज जाना आपने कैसे गंडमूलों की शांति होती है, कैसे इसका उपाय किया जाता है, है क्या, इससे डरना चाहिए नहीं डरना चाहिए। अगर आपको ये कार्यक्रम हमारा अच्छा लगा तो अपने मित्रों के साथ आप शेयर कर सकते हैं और अपना प्यार बनाए रखिएगा। पच्चीस छब्बीस दो दिन हम आ रहे हैं लखनऊ में, मिलना चाहते हैं कुंडली दिखाने के लिए तो nine nine one zero two nine one eight five zero पर व्हाट्सअप करिएगा लखनऊ अपॉइंटमेंट लिख करके। नमस्कार, श्री राधे।